नमस्कार, brahmakumaris में आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करेंगे विशेष मुलाकात में हमारे मेहमान आए हुए हिमाचल प्रदेश के MLA जो अभी brahmakumaris में उपस्थित हैं और उनके विचारधाराएं हम उनसे जानेंगे कि कैसे उन्होंने इस राजनीति में आए और अपना जीवन कैसे उन्होंने सफल किया। और कहा जाता है कि उनका कारोबार काफ़ी समय से बाहर के देशों में भी चलता आ रहा है, तो उनसे ये जानेंगे क्या कारोबार के साथ-साथ वो राजनीति में भी अपना ध्यान देते हैं या कारोबार में भी ध्यान देते हैं। आइए उनके जीवन के बारे में उनसे बात करते हैं। Prakash Singh Rana जी जो हिमाचल प्रदेश से आए हुए हैं। राणा जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद, धन्यवाद।
राणा जी, आज भी आप brahmakumaris के मुख्य स्थान पर आए हुए हैं और brahmakumaris के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं और यहाँ पर आकर जो आपने अनुभव प्राप्त किया उसके बारे में क्या बताना चाहेंगे?
वेल, सबसे पहले तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि मैं अपने आप को बड़ा भाग्यशाली समझ रहा हूँ कि मुझे यहाँ आने का अवसर मिला।
जी। जी।
मैं जो आपका जो ऑफिस ब्रह्मा कुमारी का जो हमारे क्षेत्र जुगनगर में है, उन भाइयों का, हमारे भाई खेम सिंह जी और हमारी वहाँ पर जो बहनें सेवाएं दे रही हैं, उनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उनकी विचारधारा को देखकर मुझे भी लग रहा था कि मुझे भी एक बार वहाँ जाना चाहिए।
जी। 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 जाना चाहिए।
तो मैं यहाँ पर माउंट आबू में आया और जो कुछ मैंने यहाँ पर देखा, एक अद्भुत सा जो मुझे मिली यहाँ पर जो देखने को कि ऐसा लग रहा है कि मैंने एक्चुअली दुनिया की काफ़ी कंट्रियों में मैं गया हूँ और जहाँ भी गया कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है।
जी। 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 जी।
और हमारे भारतवर्ष में, इंडिया के अंदर जिस तरह से ओम शांति की जो संस्था है, ब्रह्म कुमारी की जो काम कर रही है, जो सेवाएं दे रही है, इसको देख के मैं खुद भी हैरान हूँ।
जी। हम्म, हम्म। जी।
इतनी जब मैंने यहाँ पहुँचा और देखा अंदर इतनी साफ सफाई, इतनी खूबसूरती, इतनी सुंदरता, यहाँ तक कि एक मुझे मक्खी या मच्छर भी देखने को नहीं मिला।
जी। जी। जी, जी, जी।
ये मुझे लगता कि भारतवर्ष का पहला ऐसा स्थान मैंने देखा कि इतना नीट क्लीन और इतना अच्छा इनका जो बिहेव है, जो व्यवहार है, जो सेवाएं दे रहे हैं।
जी। जी।
हमारे घर में खुद तीन चार नौकर हैं, ऐसी सेवाएं उन्हें वहाँ भी नहीं मिलती है।
जी।
जो समय समय से खाना पीना, समय समय से उनका लेक्चर, हर चीज़, तो मैंने काफ़ी नोट किया।
जी। जी।
तो मैं इसीलिए मैं अपने आप को एक भाग्यशाली समझ रहा हूँ। मैं अपनी पत्नी के साथ, अपनी वाइफ के साथ यहाँ आया और हम लोगों ने बहुत कुछ यहाँ पर हमें सीखने को मिला।
जी। जी।
जो कुछ कमियाँ हमें लगती थी कि जीवन कैसे जीना है, कुछ जो अपने अंदर था वो भी यहाँ पर अनुभव होने लगा है कि आगे हमने क्या करना है।
जी, जी, जी। जी, जी। प्रकाश जी, आ, सुना है कि आपके पिता भी आर्मी में थे, उन्होंने आर्मी में रह के, आ, जनता की सेवा की और आप राजनीति में आने के बाद जनता की सेवा कर रहे हो, तो आपने राजनीति ही क्यों चुनी?
आ, वेल, <laughs> ए, मैं एक बिजनेसमैन हूँ, सबको पता है।
क्या खास वजह है? जी, जी।
और मैं राजनीति में वैसे आना नहीं चाहता था, लेकिन हमारे पिताजी जब जीवित थे तो कई बार उन्होंने मुझे कहा था कि बेटे आप जीवन में बड़ी तरक्की करोगे।
जी।
जब भी मैं उनसे मिलता था, आता था घर में, तो एक ही बात कि मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है।
जी जी।
और जब मैं उनके साथ बैठता था, अब माता पिता होते हैं, आपको पता है कि हो सकता उनको पता हो कि आपने जीवन में बड़ा कुछ बड़ी तरक्की करोगे, लेकिन इस क्षेत्र की सेवा करना।
जी जी। जी।
और सेवा एक्चुअली मैं कर ही रहा था। मैंने अपने जीवन का जो एक सबसे अच्छा काम किया, जो करता आया हूँ, करता रहूँगा, कि मैं जब से कमाने लगा, मैंने अपनी कमाई का सात से दस परसेंट जो है दान पुण्य में लगाया है, जो नेट प्रॉफिट होता था वो लगाते आया।
जी। जी जी। जी।
और जितना मेरे से हो सकता था हमने किया। वहाँ पर मंदिर बनाए, स्कूल बनाए, रास्ते बनाए, रोड बनाए, जो कुछ मैं कर सकता था।
जी जी।
लेकिन पिताजी चाहते थे कि आप राजनीति में जब भी आपको लगे, जब आप उसके काबिल हो, यानी दो बातें थी कि आप राजनीति में आना, लेकिन ऐसे नहीं आना, जब आपको लगे आप उसके काबिल हो।
जी। जी।
इसका मतलब उनका ये था कि आप जब भी राजनीति में आओगे तो कोई बेईमानी ना करें, एक साफ सुथरी राजनीति, ये उनका एक सोचना था।
अच्छा। जी जी।
तो वही जब ऐसा होता कि जब माता पिता जीवित होते हैं तो आपको पता है कि नहीं हम लोग इतनी परवाह करते हैं, लेकिन आफ्टर उनकी डेथ फिर सोचते हैं कि कुछ पिताजी के जो बातें थी हम उसको पूरा करें।
जी जी। हम्म हम्म हम्म, जी। जी।
तो मैं बिजनेस कर रहा था, हमारे पास भी हज़ारों लोग काम कर रहे हैं। बिजनेस को हम ऐसे छोड़ नहीं सकते थे कि इतने इतने लोगों की रोजी रोटी थी, इतने लोगों के घर पल रहे थे।
हम्म हम्म हम्म, जी।
लेकिन जैसे हमारा बेटा पढ़ कर आया, उन्होंने बिजनेस को संभाला, तो मैं वहाँ से निकला और जो पिताजी को एक वादा किया था वो निभाया।
हम्म हम्म,
और मुझे गर्व है आज कहने का कि मैं एक हिमाचल में एक ऐसा विधायक हूँ। मैं राजनीति में आया ज़रूर है, लेकिन जैसे पिताजी के आदेश थे, जो उनकी सोच थी, मैंने आते ही अपने जो सैलरी भत्ते जो है सब जनता को दे दिए। एक ट्रस्ट बनाया, ट्रस्ट के थ्रू हम हिमाचल में अपने क्षेत्र में काफ़ी काम कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
सबसे पहला काम तो मैंने ये किया कि जितने भी हमारे हैंडीकैप्ड लोग थे, पैरालाइज जिनको हो गया हमारी कंस्टिट्यूंसी में, हम उन सबको व्हील चेयरें दे रहे हैं।
जी जी।
गरीब लोग थे, अपने घरों में पड़े रहते थे, वॉशरूम उनको उठा के लेके जाते थे।
बहुत अच्छी बात। जी। जी जी।
तो हमने ऐसी व्हील चेयरें दी कि उसमें कमोड वगैरह लगा हुआ है, तो वॉशरूम जाने का भी सिस्टम उसमें है। तो एक खुशी होती है कि जितने भी लोग गरीब थे हम उनको, हमने एक साल के अंदर चौंसठ बेटियों की शादियों के, सिक्सटी फोर बेटियों की शादियों के लिए पैसा दिया।
जी जी।
वाटर कूलर लगा रहे हैं, बस स्टैंडों में लगा रहे हैं, स्कूलों में लगा रहे हैं, फिल्ट्रेशन टाइप, ताकि लोगों को एक अच्छा पानी पीने को मिले।
हम्म हम्म हम्म
तो हमारा ट्रस्ट बड़ा अच्छा काम कर रहा है, एक कमेटी बनी हुई है, कमेटी काम कर रही है।
जी जी जी। ये अ, कहा जाता है कि जो निर्दलीय पार्टी में होता है और जो रूलिंग पार्टी में आता है, तो आप निर्दलीय पार्टी में पार्टी में आने के जो विकास आपने लाया, ये आपने कैसे संभव किया जो रूलिंग पार्टी में होने के बाद ये संभव हो सकता था?
ये जो क्वेश्चन आपने बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन किया है।
जी।
अब राजनीति में आना है, जब हम राजनीति के बारे में जानते ही नहीं हैं, ना हमारी कोई पार्टी है, तो हमें इंडिपेंडेंट ही इलेक्शन लड़ना पड़ेगा।
जी। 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 जी जी जी।
और हमने यही चाहा था कि हम इंडिपेंडेंट लड़ें और जनता, जब हमने इतने कार्य किए थे, जनता के लिए इतनी सेवा की थी, तो जनता सब जानती थी।
जी।
और इंडिपेंडेंट ही जनता ने हमें इतने वोट डाले, इतने वोट डाले कि जोगिंदर क्षेत्र में, जो क्षेत्र से मैंने चुनाव लड़ा, कि आज तक किसी को भी इतने वोट नहीं मिले थे जितने हमें इंडिपेंडेंट को जनता ने डाले।
जी जी जी। जी।
जनता ने मुझ पर एक विश्वास भरोसा किया और मैं यही आपके स्टूडियो के माध्यम से यही अपनी जनता को, अपने क्षेत्र की जनता को बताना चाहता हूँ कि जो आप लोगों ने मुझ पर ट्रस्ट और विश्वास किया है, उससे कई गुना ज़्यादा मैं अपने क्षेत्र की सेवा करूँगा।
जी जी जी। <laughs> तो एक बात और है कि आप जैसे अभी यहाँ brahmakumaris में आए, आप ईश्वर के बारे में आपने जाना, तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जब भी आप कोई कार्य करते हैं, हम कोई कार्य करते हैं तो भगवान को याद करते हैं, परमात्मा को याद करते हैं, कोई ना कोई अपने संबंध में याद करता है, भाई में, दोस्त में, माता में, पिता में, बंधु में, सखा में। तो आप कार्य करते समय परमात्मा को किस संबंध से याद करते हैं?
राइट, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यही तो जो मैंने आपको पहले भी कहा कि जो हमारी सोच थी, यहाँ आके जो हमको विचार मिले, उससे हमें बड़ा कुछ सीखने को मिला।
जी। जी। जी।
हमारे इस वक्त आप देखते हैं कि पूरे भारतवर्ष में किसी चीज़ की कमी नहीं, कुदरत ने सब कुछ यहाँ पर बख्शा है।
जी।
हर मौसम है, हमें चार वेदर मिल रहे हैं। कौन सी कंट्री है जिनको चार वेदर मिल रहे हैं? बहुत कम कंट्री हैं।
हम्म हम्म।
तो कुदरत की जो यहाँ पर हमें जो बख्शा है, और हिमाचल तो हमारा ऐसे भी उसको देवभूमि के से जाना जाता है, देवों की भूमि है।
देवभूमि कहा जाता है। जी जी।
हम वो स्टेट के रहने वाले हैं और वहाँ कि हमारा जन्म ऐसी भूमि में हुआ जो देवों की भूमि है। तो हम पहले भी जो है ऐसे ईश्वर के तरफ ऐसे भी अगर राजनीति में आया तो आपको ये सोचना चाहिए कि ये तो ईश्वर की तरफ से हुक्म आता है, बाकी उसके बिना किसी।
जी। लेकिन मैंने याद करने की बात की कि आप परमात्मा को किस संबंध में, जैसे मैं बोलूँ तो मैं परमात्मा को अपने मित्र के संबंध में याद करती हूँ, आप कैसे परमात्मा को किस संबंध में याद करते हैं?
हम परमात्मा को जैसे आप मित्र के समान से हम भी उसी तरह याद करते हैं।
<laughs>
परमात्मा हमें, क्योंकि हमें ये समझाना चाहिए कि हम तो एक शरीर शरीर है, हम ईश्वर ने हमें शरीर के रूप में इस पृथ्वी पर भेजा है, लेकिन आत्मा तो हमारी उधर ही जानी है।
जी।
कहाँ जानी है?
जी जी।
हमारा जो माता पिता तो वही है, उन्होंने हमें भेजा है, थोड़े दिन के लिए भेजा है, हम सबको भेजा है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
जिस दिन हम इस चीज़ को समझ रहे हैं कि हम एक आत्मा के रूप में हैं, एक आत्मा है तो शरीर तो यहीं रहेगा, उस दिन हम जो है खुद ही एक अच्छे काम चलेंगे और जो भी कार्य करेंगे ईश्वर को याद करके, क्योंकि परम पिता वही बैठे हैं।
जी जी। जी।
तो मैं तो इतना ही कहना चाहूँगा कि ये जो संस्था काम कर रही है इस वक्त, आपकी जो संस्था काम कर रही है, अगर इससे बड़ा बदलाव आ रहा है, इतना बदलाव आ रहा है कि लोगों की विचारधारा आज क्या है, आज हमारे एक ही बात है, आप कहीं भी कोई स्टेट में देखो कि हिर्ख, विरोध, लोभ, घमंड इतना बढ़ गया है कि हम एक दूसरे को पहचान ही रहे हैं।
जी। जी जी जी। जी।
और वो जैसे लेवता देवता हम बन गए, लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ, देवता हम भूल गए, देना हम भूल गए हैं।
जी जी।
तो ये जो संस्था, जो विचारधारा जो अब हम इनसे सीख रहे हैं और ये विचारधारा जो फैल रही है हमारे हिंदुस्तान में, मुझे पूरा यकीन है कि लोगों में बदलाव आएगा। और इसी चीज़ की कमी थी हमारे हिंदुस्तान में। आज मैं देख रहा हूँ कि लोग अपने दुखों से दुखी नहीं है, दूसरों के सुखों से दुखी है।
जी बिल्कुल।
और ये जो है, जो उनकी सोच जो है, थॉट है, जो जो सुख शांति जो हमारे जीवन की पूरी खत्म हो चुकी है।
जी।
अगर सुख शांति को दोबारा वापस लाना है तो हमें इन विचारों पे जाना पड़ेगा। आज मैं कुछ यहाँ से सीख के जा रहा हूँ, मैं इतना ही कहूँगा कि मैं पचास सौ को और सिखाऊंगा, ऐसे करके बदलाव आएगा।
बहुत अच्छी बात है। जी।
और मैं संस्था का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, शांति का। आप इस तरह का कार्य करते रहें और हम भी आपके साथ जुड़े रहेंगे, ये मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ।
जी जी जी। आ, सुनने में एक बात ये आई हुई है कि आपका हेलीकॉप्टर बहुत चर्चा में है।
<laughs>
<laughs> तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि आपके घर के, आपके सिर्फ ग्राउंड में जाकर घर के पास आपने हेलीकॉप्टर उतारा है, उसका ग्राउंड बनाया, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
हेलीकॉप्टर की चर्चा जब इलेक्शन, ड्यूरिंग द इलेक्शन वो टाइम काफ़ी हो चुकी है, फिर भी <laughs> आपने मुझे, हमारी बहन ने पूछा है, थोड़ा बहुत मैं बता देना चाहता हूँ।
जी। जी।
हेलीकॉप्टर आपको पता है कि हिमाचल हमारा एक ऐसा था, वहाँ पर ना तो कोई फ़्लाइट थी ना कुछ था।
जी। जी।
जब हम दिल्ली से आते थे, दिल्ली उतर के तो हिमाचल जाने के लिए सतारह अठारह घंटे लगते थे, सेवनटीन एटीन आवर।
जी। जी जी।
बस में ट्रैवल करो, कोई साधन नहीं था, रोड ख़राब थे। तो और मुझे एक अपनी जन्मभूमि से लगाव था और मैं हमेशा आना चाहता था।
जी। जी।
कभी वो मेरा दिल करता था कि मैं हर महीने आऊँ या दो महीने में आऊँ, तीन महीने में आऊँ, क्योंकि एक बार मैंने भी सोचा था, मेरे कई मित्र, कई फ्रेंड जो है वो कोई अमेरिका सेटल हो गए, कोई यूरोप में सेटल हो गए, कोई जापान में सेटल हो गए।
जी। जी जी। जी। जी।
मेरे को भी एक बार विचार आया था कि यार मैं भी देखता हूँ जैसे हमारे फ्रेंड चले गए तो हम भी कहीं सेटल हो जाए। लेकिन मेरे माइंड में ऐसे जब मैंने इसके बारे में थोड़ा सोचने लगा तो क्लिक हुआ, क्योंकि मैं कोई भी काम जल्दबाजी में करता हूँ, सोचता हूँ फिर इसको एक दो दिन में उसमें स्टडी करता हूँ। तो जब दो दिन के बाद एक क्लिक ऐसा दिमाग में आया कि ईश्वर ने हमें जहाँ पैदा किया, अगर हम उस जन्मभूमि को छोड़ के जाएंगे तो इसका मतलब हम जो एक ईश्वर का जो है उसमें भी हम परिवर्तन कर रहे हैं, जो ईश्वर की देन है।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर मैं ऐसा होता तो मैं अमेरिका में पैदा होता, यूरोप में पैदा होता, जापान में पैदा होता।
हम्म।
जब मैं उधर पैदा हुआ तो मुझे जन्मभूमि से अगर मैं छोड़ के जाऊंगा तो मैं अच्छा नहीं करूंगा।
हम्म।
फिर मैंने विचारधारा छोड़ दी, मैंने यही सोचा कि मुझे जहाँ मैं पैदा हूँ वहीं कुछ करना है। अब हेलीपैड जब आने जाने के साधन नहीं थे तो ईश्वर ने हमें थोड़ा ये दिया तो मैं उसको पूरा कर सकता था, कैसे जाना है।
जी जी। जी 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 जी।
तो इसीलिए मैंने जो है हेलीपैड अपने घर पे बनाया ताकि मैं वहाँ जाऊँ और आऊँ। यही है सारा कि। और मैं धन्यवाद करता हूँ सरकारों का कि उन्होंने भी हमें परमिशन दी और मैं जाता आने के लिए, क्योंकि मेरे माता पिता भी बूढ़ा थे, बूढ़े थे और मैं चाहता था कि मैं उनसे भी टच पे रहूँ।
हम्म।
तो ये कारण था सारा।
जी। अ, अ, प्रकाश जी, जब आपने चुनाव जीता तो ऐसी कौन सी तीन बातें हैं जो आप हिमाचल में जोगिंदर नगर में विकास लाना चाहते हैं?
तीन बातें बातें तो वैसे विकास की काफ़ी है, लेकिन तीन मैं बता देता हूँ। हिमाचल हमारा जोगिंदरनगर जो क्षेत्र जिससे मैं लड़ा वो काफ़ी पिछड़ चुका था, काफ़ी पिछड़ चुका है।
जी। जी।
जहाँ तक मैं आपको बताऊँ कि वहाँ पर ना कोई मेडिकल कॉलेज है, रोडों के हालात का ख़राब है, ना कोई बस डिपो भी वहाँ पर नहीं था। यहाँ तक मैं ना आईपीएच डिवीज़न, जो पानी की पहाड़ी इलाका है, पानी की इतनी बड़ी किल्लत वहाँ पर थी, लेकिन एक आईपीएच डिवीज़न हमारे क्षेत्र में नहीं था।
जी जी।
लेकिन मैं धन्यवाद करता हूँ अपने मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी का।
जी जी।
मैं तो एंट्री की और मुझे ऐसे मुख्यमंत्री और ऐसा मंत्रिमंडल मिला। मुख्यमंत्री जो मिले हमारे जयराम ठाकुर जी, बहुत अच्छे आदमी हैं, ज़मीन से जुड़े इंसान हैं।
जी।
उन्होंने पहले ही साल में जो हमारी जो कुछ कमियाँ थी, आज हमें आईपीएच डिवीज़न मिला, बस डिपो वहाँ मिला, सब तहसील हमें मिली, सिविल हॉस्पिटल हमें मिला, यानी और आईटीआई हमें मिली वहाँ पर हमारे क्षेत्र के लिए।
जी। जी। हम्म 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 हम्म।
यानी पांच तो बड़ी, जो छोटा मोटा तो लेकिन जो पांच बड़ी सौगातें उन्होंने दी, मैं पूरी हिमाचल अपने मुख्यमंत्री का, पूरे मंत्रियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि बड़ा कुछ होने लगा अभी।
हम्म हम्म।
तो जनता इसीलिए इसीलिए उन्होंने मुझे ये किया कि वहाँ विकास नहीं था, लोग विकास के लिए कर रहे थे, वहाँ अलग तरह का माहौल बना था, तो जनता ने अब विकास होने लगा और जनता खुश है।
हम्म हम्म। जी।
ये सारी बातें थी। पानी की वहाँ समस्या थी, रोडों की समस्या थी, आप तीन बातें पूछ रहे हैं, वहाँ बड़ी कुछ जो लोग जो सफ़र कर रहे थे।
हम्म हम्म हम्म। जी जी। जी जी जी।
ये
अच्छा, एजुकेशन के बारे में एक बात लास्ट में एक प्रश्न पूछना चाहती हूँ। आजकल की जो जनरेशन है, जो नौजवान है, वो कहते हैं कि परमात्मा को अभी क्या याद करना, हमें अभी सिर्फ कमाना है, खाना है, पीना है, ऐश करना है। तो क्या बुढ़ापे में ही परमात्मा को याद किया जा सकता है? आपके आपके विचारों में क्या कहा जा सकता है नौजवान के लिए?
बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। अब आज की जनरेशन भी क्या करेगी, जब उनके माता पिता, उनके परिवार का माहौल, उनका जो गांव का माहौल ही ऐसा है, तो हम उनको नहीं कह सकते हैं, क्योंकि परिवर्तन हमने लाना था।
जी। जी।
विचारधारा जब हमारे बुजुर्गों की ऐसी नहीं होगी या हमारे पेरेंट्स की थोड़ी विचारधारा, क्योंकि वहाँ के जो पेरेंट्स हैं, अभी मैं देख रहा हूँ ना कि उनको भी इस चीज़ का ज्ञान नहीं है।
जी।
ज्ञान होना बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म।
ऐसी ऐसी संस्था जैसे काम करेंगी जो विचार देंगे कि भाई आप क्या करें, इसका अच्छा और बुरा क्या है, उसका उनको पता चले कि अच्छाई और बुराई क्या है वहाँ पर। इसीलिए थोड़ा सा समस्या ये आ रही है और हम भी चाहेंगे कि लोग ऐसी ऐसी संस्था से जुड़े ताकि उनके बच्चे भी आगे थोड़ा सा उसमें बदलाव आए।
जी। जी।
आजकल की पीढ़ी को पता ही नहीं है कि भाई अच्छे बुरे से क्या मिलेगा।
जी।
वो चाहते हैं कि ये थोड़ा दिन का और अपना ऐशी करो, क्योंकि आजकल माता पिता क्या करें, जैसे हम मेहनत कर रहे हैं, कोई भी माता पिता है जो जो भी कोई सर्विस कर रहा है, नौकरी कर रहा है, वो अपनी कमाई का अपनी कमाई का सेवेंटी फाइव एटी परसेंट जो है अपने बच्चों के लिए खर्च कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अपने लिए कितना खाता आदमी दस परसेंट खा लेगा, लेकिन ये तो हमें अभी उनके लिए अंदर विचार डालने हैं।
जी जी जी। जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
अब नई जनरेशन को हम क्या बोलें जब माहौल ही ऐसे बन गए हैं।
जी।
इसके लिए कुछ नहीं है, एक अच्छी एजुकेशन की और ऐसे जो धार्मिक स्थानों की ज़रूरत है, जो अच्छे विचार थे।
जी। अंत में यह है कि brahmakumaris में आए, आप आए और आप क्या सीख के जा रहे हैं और जनता को आप brahmakumaris के बारे में क्या संदेश देना चाहते हैं?
यहाँ ये भी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आपका। मैंने जो कुछ यहाँ से सीखा है दो ढाई दिन में, मैं तो जनता को इतना ही कहूँगा कि इनकी विचारधारा तो देखो, इनकी सोच देखो, इनकी थोड़ देखो क्या है।
जी जी। जी। जी।
मैं तो इतना ही कहूँगा कि जबकि इनको पता चले कि ये शरीर तो एक नासिक है, एक हम आत्मा जो है, आत्मा कहाँ से हमें मिली है, फिर परमात्मा के पास हमें जाना है। इस चीज़ को समझने की अगर कोशिश करेंगे तो उन्हें सब पता लग जाएगा और हम भी पूरी समझाने की कोशिश करेंगे।
जी।
मैं भी चाहता हूँ कि वहाँ सुख शांति आए।
जी जी।
सुख शांति तो जब आएंगे जब हम अपनी विचारधारा को बदलेंगे, अपनी सोच को बदलेंगे।
हम्म हम्म।
और मैं पूरी कोशिश करूँगा।
जी जी जी।
मैं भी एक समाज सेवी हूँ और समाज सेवा करता आया हूँ और आगे भी करता रहूँगा।
जी। जी। जी।
तो इसीलिए मैं चाहूँगा कि हम भी लोगों के दिमाग में इस बात को बैठाएं, समझाएं उनको, पूरी कोशिश करेंगे।
जी। जी।
और जो कुछ मुझे यहाँ सीखने को मिला है मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। ऐसा कि चालीस हज़ार हमारी बहनें जो है इस संस्था के लिए सेवाएं दे रही है।
जी।
एक सौ दुनिया के एक सौ चालीस देशों में जो है संस्थाएं फैली हुई है।
जी जी।
तो इसमें बड़ा बदलाव आएगा और मुझे लगता कि यही है कि सतयुग जो है जल्दी आएगा, बदलाव होने लगा है।
जी जी। जी जी जी।
इसीलिए मैं पूरी आपकी संस्था का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जी कि जो हमें सीखने मिला, बहुत कुछ सीखने को मिला है।
जी जी जी।
वो तो हमारा मन जानता है कि दिल जानता है कि क्या क्या आपको बताएं।
जी। जी जी। प्रकाश जी, आप हमारे विशेष मुलाकात brahmakumaris में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपने विचार प्रकट किए, साथ ही साथ राजनीति के बारे में बताया और ये भी बताया कि हमें किस तरह से सेवाएं करनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि राजनीति में भी आके हम सेवा कर सकते हैं, हम ऐसे भी सेवा कर सकते हैं। और brahmakumaris में आत्मा और परमात्मा के बारे में भी आपने अपने विचार प्रकट किए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, आज आपने जाना कि प्रकाश जी ने हमें अपनी विचारधाराएं पूरी प्रकट करके कैसे बताया कि राजनीति में भी रहकर हम अपनी सेवाओं को आगे ज़रूरी नहीं है कि लेके आ सकते हैं, लेकिन किसी न किसी चीज़ का माध्यम होना बहुत ज़रूरी है, तभी हम नियम अनुसार सेवाएं कर सकते हैं। उन्होंने हिमाचल में रहकर वृद्ध वृद्धों की या फिर जो अपंग है उनकी सेवाएं की और नौजवानों के लिए भी ये बोला कि उनके पीछे के जो लोग हैं पहले उनको वो संस्कार प्राप्त होंगे, तभी तो आगे आने वाली जनरेशन परमात्मा को प्राप्त कर सकती है। और brahmakumaris के बारे में उन्होंने बताया कि हमें कैसे परमात्मा और आत्मा का मिलन होता है, हम कैसे परमात्मा को याद करते हैं। प्रकाश जी का बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति। नमस्कार।